Hi everyone, welcome back. आज मैं आपके साथ पूरी 10 ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसे आप अपनी diwali पार्टी या किसी भी पार्टी में एंजॉय कर सकते हैं। सब की सब बहुत न्यूट्रिशियस हैं और बहुत ही टेस्टी भी हैं और बनानी भी बहुत आसान है, सुपर हेल्दी हैं। इसे आप बिना किसी Guilt के अपनी पार्टी में एंजॉय कर सकते हैं और सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आप इनमें से कौन सी ट्राई करने वाले हैं अपनी पार्टी में। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं इन चॉकलेटी मखाना से। ये बनाने भी बहुत आसान है और बहुत न्यूट्रिशियस है। मखाना मैंने पहले रोस्ट कर लिया हल्के से, जब ये क्रंची हो जाएँगे तो हमने डार्क चॉकलेट को मेल्ट कर लेना है। आप माइक्रोवेव में भी कर सकते हो या फिर डबल बॉयलर मेथड से आप इसे बॉईल कर सकते हो। उसके बाद हमने इस तरह से डिप करके इसे रख लेना है। मखाना में कितने गुण होते हैं ये ऑलरेडी मैं अपनी कई वीडियोज़ में शेयर कर चुकी हूँ, इसलिए मैं दोबारा रिपीट नहीं करूँगी। तो इसी तरह से हमने सारे मखानास को कोट कर लेना है। बच्चे से लेकर के बड़ों तक सबको बहुत पसंद आते हैं ये। तो चलिए नेक्स्ट बनाते हैं। diwali है, सेलिब्रेशन है, कुछ मीठे तो बनता ही है, लेकिन ये मीठे ना ऐसे लड्डू हैं जिसे खा करके वो diwali वाली मिठास भी आएगी, साथ में इसके गुण भी मिलेंगे। साथ साथ मैं सारे जो इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ उनके क्या क्या न्यूट्रिशन वैल्यूज़ होती हैं वो मैं साथ में मेंशन कर रही हूँ, आप इस वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो सबको हमने अच्छे से जो है मिक्सर ब्लेंड में ब्लेंड कर लेना है। इसमें हम कोई मीठा नहीं यूज़ कर रहे हैं, कोई स्वीटनर नहीं यूज़ कर रहे हैं, सिर्फ नेचुरल स्वीटनर यूज़ करूँगी मैं। कोई एक्स्ट्रा जो चीनी वगैरह नहीं यूज़ किया है मैंने, सिर्फ यहाँ पे जो डेट्स यूज़ करी हैं। और आप अलग-अलग तरीके से आप इसे जो कोट कर सकते हैं, जिसे देखने में भी ये डिफरेंट लगते हैं और इनकी जो टेस्ट में है वो भी काफ़ी डिफरेंस आता है। और ये लड्डू अगर आप किसी को भी गिफ्ट करोगे ना वो खुश हो जाएँगे। तो नेक्स्ट रेसिपी है हमारी क्रिस्पी क्रंची samosa matari, जो कि क्योंकि हमारी इंडियंस की पार्टी ना, चाय पार्टी बिना samosa के अधूरी सी लगती है, तो लेकिन इसे हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, इसे हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाएँगे जिसमें इसकी जो आप इसे Guilt फ्री खा सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मैदा की जगह पे नॉर्मल आटा यूज़ किया है। नॉर्मल आटा है ये, रोटी वाला आटा। तो इसमें थोड़ा सा क्रंच लाने के लिए मैंने यहाँ पे जितना आटा लिया है उसका चौथा हिस्सा मैंने थोड़ी सी यहाँ पे सूजी ली है। मेरे पास ये बिल्कुल बारीक वाली सूजी है, अगर आपके पास मोटी है तो आप उसे मिक्सर में थोड़ा सा ग्राइंड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, थोड़ी सी अजवाइन ऐड कर देंगे। अजवाइन को पहले इस तरह से हाथ में रब करके फिर इसमें ऐड करेंगे। फिर इसमें मोयन लगाने के लिए थोड़ा सा तेल हम ऐड कर देंगे और बस उसके बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी हमने चीज़ें इसमें ऐड करी हैं वो अच्छे से आटे में मिक्स हो जाए। फिर इसे नॉर्मल पानी ऐड करके मैंने नॉर्मल जैसे रोटी का आटा गूंथते हैं वैसे गूंथ लिया है। इसकी डिटेल रेसिपी मेरी अलग से चैनल पे अवेलेबल है, अगर आप चाहो तो स्टेप बाय स्टेप उसमें भी देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे सारी वीडियोस ना बहुत लॉन्ग हो रही थी इसलिए मैं इसे शॉर्ट में ही बता रही हूँ। बस इसे ढक करके हमने थोड़ी देर के लिए सॉफ्ट होने के लिए रख देना है। मीनवाइल हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे जिसमें कि सारा जीरा, थोड़ी सी मेथी दाना और थोड़े से इसमें हम जो धनिया के बीज होते हैं वो ऐड करके इसे थोड़ी देर के लिए इसमें हम उबले हुए इसमें आलू ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। इस स्टफिंग को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बना सकते हो। लाइक आप इसमें मटर वगैरह भी ऐड कर सकते हो, चाहो तो छोटे छोटे टुकड़े पनीर के भी ऐड कर सकते हो या फिर ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो और थोड़े से गरम मसाला, थोड़ा चाट मसाला, अमचूर वगैरह भी ऐड कर सकते हो या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे तैयार कर सकते हो।
तो बस स्टफिंग तैयार हो गई है और आटा भी हमारा सॉफ्ट हो गया था, उसे रोटी की तरह इस तरह से बेल लेना है। थिकनेस जो है वो इतनी होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं, इससे कम नहीं, क्योंकि हमारा samosa अगर मोटा होगा तब भी अच्छा नहीं लगेगा, पतला होगा तब भी अच्छा नहीं लगेगा। इस तरह से कट कर लेना है बीच में और इसे हम इस तरह से अपनी जो नॉर्मल इंडेक्स फिंगर होती है ना, उसके ऊपर इस तरह से प्लेस करके इसे कोन बनाना है। और यहाँ पे हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे सॉरी पानी लगा देंगे, ताकि जो पानी है ना वो ग्लू का काम करेगा और हमारे कोन को स्टिक होने में, चिपकने में हेल्प करेगा। तो इस तरह से samosa का कोन हमारा बनके तैयार हो जाएगा और इसके बीच में हमने स्टफिंग डालनी है। दो चम्मच स्टफिंग मैंने ऐड की है। अच्छे से इसमें वो प्रेस कर लेना है ताकि ये छूटे ना। दो स्टफिंग हम इसमें दो चम्मच की स्टफिंग ऐड करके इस तरह से रख के हमने इसे ऊपर से लॉक कर देना है। लेकिन इसे इस तरह से हमने पिंच करना है। ऐसा करने से क्या होता है, इसकी ना समोसे की बैठक अच्छी बनती है, यानी कि वो खड़ा आराम से होता है और जो samosa आराम से खड़ा होता है ना, वही बेस्ट माना जाता है। तो इस तरह से ऐसे हमने फोल्ड करके इनको अच्छे से जॉइन कर देना है और हमारा samosa तैयार है। चाहो तो आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हो लो फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे, लेकिन आज हम इसे फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि हम इसे थोड़ा हेल्दी वे में बना रहे हैं सारे स्नैक्स को, कोई Guilt फ्री ताकि आप खा सकें। तो इन सबको हम बनाने के बाद बेक करेंगे। तो बेक करने के लिए मैंने बेकिंग ट्रे ली है, उसको हल्का सा ग्रीस कर लिया है और हमने समोसे को भी ऊपर से हल्का सा घी के साथ ग्रीस कर देना है, जिससे कि एक क्रिस्पी लेयर इसके ऊपर तैयार होगी। और इसे 180 डिग्री पे मैंने इसे 40 मिनट के लिए बेक किया था। बाकी डिपेंड करता है आप कितने समोसे बना रहे हैं, जब तक वो गोल्डन नहीं हो जाते तब तक आप इसे बेक कर सकते हैं। इसी तरह से मैंने ऐसे वाले भी बनाए थे, इनको भी मैंने इस तरह से कट करके बीच में जो समोसे की स्टफिंग ऐड करी है, ये भी सेम समोसे वाला ही फ्लेवर देते हैं, लेकिन लुक वाइज थोड़े से डिफरेंट होते हैं। तो चाहो तो आप दोनों में से कोई भी बना सकते हो। अक्सर बच्चों को इस तरह के पसंद आते हैं।
और सेम बेस के साथ में, सेम डो के साथ में हम इस तरह से matari भी बना सकते हैं और तरीका बेक करने का सेम ही रहेगा। आप चाहे तो उसे एयर फ्राई भी कर सकते हो, बट इसे हमने ट्वेंटी मिनट के लिए ही बेक करना है क्योंकि ये जो थोड़ी पतली होती है इसलिए ये जल्दी से क्रिस्पी हो जाती है। तो नेक्स्ट बनाएंगे रागी बिस्किट्स। आप इसे अपनी पार्टी में भी अपनी चाय के साथ सर्व कर सकते हो या फिर आप इसे गिफ्ट भी कर सकते हो अपने फैमिली और फ्रेंड्स को। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही ईजी ऑप्शन है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे नॉर्मल घी लिया है, घर का बना हुआ प्योर घी है, आप कोई भी मार्केट वाला भी ले सकते हो। ये एक चौथाई कप लिया है और इसमें हम ऐड कर देंगे और साथ ही मैं इसमें चीनी का पाउडर, फ्लेवर के लिए वेनिला एसेंस डाल करके इसे अच्छे विस्क कर लेंगे और बिल्कुल क्रीमी फॉर्म में आ जाता है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे रागी का फ्लावर। एक कप हम ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही में इसमें ककाओ पाउडर ऐड कर देंगे। ऐसा ककाओ पाउडर जो है इसमें एक चॉकलेटी फ्लेवर देता है और चॉकलेटी कलर देता है। थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ऐड करके इसे बिल्कुल चिल्ड ठंडे दूध के साथ में हमने नीड करना है। थोड़ा थोड़ा दूध ही ऐड करेंगे, एकदम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि लिक्विड फॉर्म में ना आ जाए। बस इस तरह से डो बना करके थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए और हमें इस तरह की बॉल बनानी ईजी हो जाए।
तो सेम साइज़ की इस तरह से बॉल बना लेंगे, फिर किसी स्पैचुला या फिर अपने हाथ से ही इसे प्रेस कर लेंगे ताकि कुकी की इसमें शेप आ जाए। इस तरह से सारी हमने फ्लैट कर लेनी है। आप इसे ऊपर से जिस तरह से मर्ज़ी डेकोरेट कर सकते हैं या फिर किसी फॉक की हेल्प से आप इसे डिज़ाइन भी बना सकते हैं। मैंने नॉर्मल रखा है और ऊपर से थोड़े से मैंने इसके ऊपर नट्स ऐड ऐड किए हैं। उसके बाद इसे 170 डिग्री पे बेक कर लेंगे 20 मिनट्स के लिए। आप चाहो तो इसे कढ़ाई में भी बेक कर सकते हो, उसकी रेसिपी भी अलग से मेरे चैनल पे अवेलेबल है और बहुत ही बढ़िया ये हमारी कुकीज़ या फिर बिस्किट बनके तैयार हो जाते हैं। तो नेक्स्ट हम बनाएंगे यही फिर चने के कबाब। ये बहुत टेस्टी बनते हैं और फुल ऑफ प्रोटीन होते हैं। ये अगर आप अपनी पार्टी में ऐड करेंगे ना तो सबको बहुत पसंद आएंगे और बच्चे भी बड़े मज़े से खाएंगे और देखने में बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में और बनाने में डो नो डाउट बहुत ही इजी भी हैं और बहुत टेस्टी हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने काले उबले हुए चने लिए हैं। नॉर्मल मैंने इसे 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पे बॉईल कर लिया था। मेरे घर पे ऑलरेडी चने बन रहे थे तो मैंने उसमें से उबले हुए चने निकाल लिए थे। तो बस उसमें से धनिया, प्याज, अदरक, लहसुन और मिर्च ऐड करके थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और थोड़ा सा इसमें काले मिर्च और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हो। बस इसे अच्छे से हमने ऊपर से थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड कर लो या फिर नींबू का रस ऐड कर लो, जो भी आपके पास अवेलेबल है। उसके बाद इन सारी चीज़ों को हमने मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेना है और इसे बिल्कुल और साथ ही में इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कर लेना फॉर the extra taste. बस उसके बाद हम इसे बिल्कुल ऐसे दरदरा सा पीस लेना है, बहुत ज़्यादा बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाना है क्योंकि अगर पेस्ट बना दोगे ना तो उसके बाद इसके कबाब्स बनाने थोड़े मुश्किल हो जाएंगे। तो इसी तरह का कोर्स सा इसे रखना है। आप देख सकते हो इस तरह का टेक्सचर इसका होना चाहिए। आपको कोई पानी नहीं ऐड करना है क्योंकि मेरे जो चने हैं ना वो फ्रेशली उबले थे तो उसमें थोड़ा सा मॉइस्चर था, लेकिन अगर आपके पास जो चने हैं वो पहले से उबले हुए हैं, सूखे हैं, तो हल्का फुल्का आप उसमें ऐड कर सकते हो थोड़ा बहुत पानी। उसके बाद इसमें मैंने थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च ऐड करी है। आप चाहो तो थोड़े से इसमें लाल मिर्च पाउडर और ऐड कर सकते हो। उसके बाद थोड़ा सा इसमें कच्चा हम सरसों का तेल ऐड करेंगे और थोड़ा सा हाथों पे भी लगा लेंगे ताकि हमारे हाथों पे चिपके ना। और इसे अच्छे तरह से मिक्स करके आप चाहो तो इसकी टिक्की भी बना सकते हो, लेकिन अगर आपके पास स्क्वेयर्स जो है अवेलेबल है तो इस तरह से मैं कहूँगी कबाब की लुक दीजिएगा क्योंकि थोड़ी सी डिफरेंट लुक आ जाती है तो बच्चों को भी पसंद आती है। तो इस तरह से सारे कबाब मैंने बना के रख लिए हैं। फिर एक पैन में थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा, ताकि हमारा जो सारा पैन है वो अच्छे से ग्रीस हो जाए। और जब ये बिल्कुल गर्म हो जाएगा तेल, तब हम फ्लेम को थोड़ा मीडियम टू लो ही रखेंगे और हमारे कबाब जो है इनको चारों तरफ से हमने क्रिस्पी कर लेना है, थोड़ा सा क्रंची कर लेंगे। और बस उसके बाद जब ये क्रिस्पी हो जाएंगे तब आप इसे हरी चटनी प्याज के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। इसे आप नॉर्मल ब्रेकफास्ट में भी इस बना सकते हो, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। तो नेक्स्ट हम बनाने वाले हैं स्वीट पोटैटो यानी कि शकरकंदी की टिक्की। तो शकरकंदी को नॉर्मल नमक डाल करके हम एक से दो विसल लगा करके इसे पका लेंगे। डिपेंड करता है कि आपकी शकरकंदी कितनी मोटी है, ज़्यादा मोटी है तो दो तीन विसल लगेंगे, अगर बिल्कुल बारीक बारीक है तो एक विसल में भी काम हो जाता है। तो बस उसे अच्छे से मैश करने के बाद इसमें हम पनीर ऐड करेंगे और साथ ही में थोड़ा धनिया और साबुत धनिया और थोड़ा धनिया पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा चाट मसाला, काला नमक, हल्दी भी ऐड कर लेंगे। आप चाहो तो उसमें हरी मिर्चें भी कुट करके या क्रश करके किसी तरह से ऐड कर सकते हो। ऊपर से थोड़े से मैंने इसमें तिल ऐड किए हैं इसके न्यूट्रिशन वैल्यू को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए। इसे बस उसके बाद हमने पैन को हल्का सा ग्रीस कर लेना है और इन टिक्कियों को शैलो फ्राई कर लेना है। इसे आप अपने व्रत में भी खा सकते हो, नवरात्रि व्रत में भी खा सकते हो। बहुत अच्छा ऑप्शन है और बहुत ही न्यूट्रिशियस ऑप्शन है। अगर आपका कुछ चाट पापड़ी या टिक्की जैसा कुछ खाने को मन करता है ना तो आलू की टिक्की की जगह पे आप इस तरह की स्वीट पोटैटो की टिक्की खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है, हरी चटनी के साथ इसे इंजॉय करें। बस उसके बाद नेक्स्ट रेसिपी है हमारी नमकीन की, लेकिन ये नमकीन ना बहुत न्यूट्रिशियस है। इसे आप अपने सर्दियों में खूब इंजॉय कर सकते हैं। सारे हमने यहाँ पे सबसे पहले मखाना लिए हैं, उसको उनको अच्छे से रोस्ट कर लेना है। बिल्कुल क्रिस्पी जब ये हो जाएँगे तो एक अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लीजिए। उसके बाद हम इसमें कैशू ऐड करेंगे। कैशू को भी मैंने हल्का सा रोस्ट किया है, थोड़े से रोस्ट किए हुए इसमें आलमंड्स ऐड किए हैं, थोड़ी पीनट्स ऐड किए हैं, थोड़ी सी किशमिश ऐड की है। किशमिश को रोस्ट नहीं किया है। ड्राई फ्रूट्स जो है वो हमेशा सोक करके खाना या फिर उसे थोड़ा सा रोस्ट करके खाना, तभी उसके सारे वैल्यूज़ मिलती हैं। उसके बाद हम इसमें आप अपनी चॉइस के सीड्स ऐड कर सकते हो। सीड्स के कितने फ़ायदे होते हैं वो भी ऑलरेडी मैं अपनी वीडियोस में कहीं मैं शेयर कर चुकी हूँ। बस उसके बाद इसमें थोड़ा सा हमने काली मिर्च, थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा इसमें आप लाल मिर्च ऐड कर सकते हो और इसे अच्छे से आप मिक्स करके जार में रख लीजिए, अपने गेस्ट को सर्व कीजिए और ख़ुद भी खाइए। तो नेक्स्ट इंडियंस की फेवरेट dahi bhalla, लेकिन ये dahi bhalla हम बिल्कुल आसान तरीके से और बहुत ही न्यूट्रिशियस तरीके से बनाएँगे बिना फ्राई किए। सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा कप जो है धुली माँ की दाल यानी कि धुली उड़द की दाल ली है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इसे सोक करके रखा हुआ था, आप देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो मिक्सर जार में इस दाल के साथ साथ में हम डालेंगे कुछ अदरक के टुकड़े और साथ ही में इसमें डालेंगे अपनी चॉइस से जितना आप टेस्ट में मिर्ची खाना पसंद करते हैं और साथ ही में टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा ऐड करेंगे। आप चाहो तो इसमें चाट मसाला, काली मिर्च वगैरह भी ऐड कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your choice. बस इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। बिल्कुल आपने इसमें पानी जो है रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही डालना है, बहुत ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में नहीं बनाना है। इस तरह से टेक्सचर होना चाहिए। अगर आपकी दाल में ऑलरेडी पानी था तो आप इसे देख करके ही डालें, अगर पानी बिल्कुल सूख चुका है तो थोड़ा थोड़ा ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसे विस्क करना है। आप हाथ से भी विस्क कर सकते हैं, विस्कर है तो उससे भी कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा करने से ना इसमें एक फ्लफीनेस आती है और आपके जो हमारे भल्ले जो हैं फुले फुले बनते हैं। तो उसे चेक करने के लिए कि हमारा रेडी है ये बैटर कि नहीं, तो उसके लिए पानी का टेस्ट करेंगे। पानी में हम इसे थोड़ा सा ऐसे डाल करके देखेंगे। अगर ये फ्लोट हो जाता है, ऊपर तैर जाता है, तो मीन्स हमारा बैटर तैयार है। अगर ये डूब जाता है तो इसे थोड़ी देर के लिए और विस्क कर लें। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक अप्पा पैन है उसे पहले से प्री हीट कर लिया है। इसे हम फ्राई नहीं करेंगे, अप्पा पैन में बनाएंगे, तो इसलिए मैंने अप्पा पैन को प्री हीट करके उसे थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने के लिए आप घी या ऑयल किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो। हल्का हल्का ग्रीस करना है तो बिल्कुल मिनिमल ऑयल में ही हम अपने भल्ले जो हैं या वड़े जो हैं तैयार करेंगे। इसमें थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में सब में ऐड कर देना है। तो नॉर्मल जिस तरह से आप भल्ले बनाते हो ना, सॉरी अप्पा बनाते हो, उसी तरह से इसे बनाना है।
तो इस तरह से सारे फिल करने के बाद इसे ढक्कन लगा करके हम मीडियम फ्लेम पे चारों तरफ से पकाना है ताकि दोनों तरफ से ये अच्छे से पक जाएं। बीच में मैंने इसे पलट दिया था तो दोनों तरफ से ये पक जाएंगे जब, तो आप इसे चेक कर सकते हो, तोड़ करके देख सकते हो, बहुत अच्छे से पक जाते हैं। Don't worry, ऐसा नहीं है कि अंदर से कच्चे रहेंगे, ये बहुत क्रिस्पी और क्रंची बनते हैं। आप चाहे तो ऐसे भी इसे चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हो।
भल्ले तैयार हैं या बड़े तैयार हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे गुनगुना पानी लिया है जिसमें मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हींग ऐड किया था। उसके बीच में हमने इन भल्लों को ऐड कर देना है। जब हमारे ये जो वड़े हैं नीचे डिप हो जाएंगे, नीचे अभी तो फ्लोट कर रहे हैं ना क्योंकि ये बिल्कुल खाली हैं, लेकिन धीरे धीरे जब ये पानी पियेंगे और नीचे बैठ जाएंगे तो उस बीच हम तब समझ लेंगे कि हमारे जो भल्ले हैं बिल्कुल तैयार हो गए हैं। थोड़ा सा नमक मैं ऊपर से और ऐड कर रही हूँ। तो बस इसे थोड़ी देर के लिए रख देंगे। एक से डेढ़ घंटे में ये तैयार हो जाते हैं। तो एक घंटे बाद मैंने ये यहाँ पे देखिए इस तरह से इन्होंने बहुत अच्छे से पानी पी लिया है और ये बिल्कुल टूट भी नहीं रहे हैं। और आप देख सकते हैं बिल्कुल एक स्पॉन्ज की तरह बने हैं ये। मैं मैश कर रही हूँ, इस तरह से इसको स्क्वीज़ कर रही हूँ तो पानी निकल रहा है, टूट नहीं रहे हैं। तो चलिए अब हम बनाते हैं अपनी भल्ला चाट। तो इस तरह से सारे भल्ले जो हैं या फिर वड़े जो हैं इस तरह से प्लेस कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने मीठी दही पहले से बना के रखी थी, नॉर्मल दही है, उसमें थोड़ी सी चीनी का पाउडर ऐड करके अच्छे से विस्क कर लिया था। अगर आप चीनी अवॉइड करना चाहते हैं तो थोड़ी सी मिश्री या खांड भी ऐड कर सकते हैं। और बस उसे हरी चटनियों के साथ, थोड़ी सी मीठी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। इन चटनियों की रेसिपी चाहिए तो वो भी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप कमेंट कर देना, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कोशिश करूँगी उसका लिंक डाल दूँ। तो नेक्स्ट रेसिपी आ जाती है हमारी बहुत ही बढ़िया ये क्रंची सा स्नैक। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस है ना तो ये स्नैक्स आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। बनाना भी बहुत आसान है। ये नॉर्मल मैंने हंग कर्ड लिया है, आप मार्केट वाला हंग कर्ड भी ले सकते हो या फिर नॉर्मल घर पे जो दही है ना उसको इस तरह से छन्नी में थोड़ी देर के लिए टांग के रख दीजिए, एक्स्ट्रा पानी जो सारा निकल जाएगा और हमारा हंग कर्ड जो है तैयार हो जाएगा। तो बस उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक एक चॉपर लिया है। आप चाहे तो हाथ से भी बिल्कुल बारीक चॉप कर सकते हो। मेक श्योर कि बिल्कुल बारीक होना चाहिए क्योंकि पीसेज आएंगे ना मुंह में तो अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद मैंने टमाटो लिया है, बीज का पल्प निकाल दिया है, बाहर की स्किन ली है। ये बहुत ही अच्छा जूसी सा टेक्सचर देता है इसमें। या फिर आप इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हो, लेकिन सबसे बेस्ट तरीका होता है इसी तरह से चर्न करने का। उससे एक हल्का सा क्रंच भी बना रहता है और ज़्यादा बड़े पीसेस भी नहीं आते हैं। तो ये सारी वेजेस अगर इनमें से एक आध नहीं भी है ना तब भी चलेगा, लेकिन ये सारी हैं तो जितनी ज़्यादा डालोगे उतना ज़्यादा न्यूट्रिशन भी मिलेगा, उतना ज़्यादा फ्लेवर्स भी एनहांस होंगे। थोड़े से पुदीना की पत्तियां भी ऐड कर दी हैं, एक आध चीज़ नहीं है ना तो आप स्किप कर सकते हो। तो बस उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी सी धनिया की पत्ती भी ऐड कर दी है। धनिया की पत्ती ज़रूर ऐड करना, प्याज ज़रूर ऐड करना। उसके बाद जो है सो भी है वो बिल्कुल ऑप्शनल है, जो जो अवेलेबल है वो डालते जाइए। अच्छे से चॉप कर लेंगे और चॉप चॉप करने के बाद हमारा जो है बिल्कुल बारीक सा ये मिक्सचर जो है बन के तैयार हो गया है।
तो इस सारे मिक्सचर को मैंने हंकर्ड में जो है ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी ये डिप बनता है। इसे आप चाहो तो नाचोस वगैरह के साथ भी खा सकते हो या ऐसे भी खा लोगे ना तब भी बहुत बढ़िया लगती है ये। लेकिन अभी इसमें नमक शमक वगैरह नहीं है तो आप नमक, काली मिर्च वगैरह इसमें ऐड कर सकते हो। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चाट मसाला ऐड कर सकते हो या आप इसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हो। वो आपका टेस्ट है, आपको किस तरह का टेस्ट पसंद है वो इसमें ऐड कर सकते हो। मैंने सारे ऑप्शंस बता दिए। काला नमक ऐड करना है, ब्लैक पेपर ऐड करना है, आप इसमें ग्रीन चिलीज़ ऐड कर सकते हो या फिर आप इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हो। It's up to you. तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी ऑर्गेनो भी ऐड करी है, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड करी है और साथ ही में थोड़ा सा मीठे के लिए मैंने इसमें हनी ऐड किया है। बहुत ज़्यादा हनी ऐड नहीं करना है, एक हल्का सा खट्टा मीठा सा टेस्ट आता है तो अच्छा लगता है, क्योंकि हल्का सा दही जो है हमारा खट्टापन देता है, थोड़ी मिर्ची होती है और साथ ही में थोड़े से हनी की जो मिठास होती है ना फ्लेवर को एनहांस करती है। तो उसके बाद मैंने इसे पाइपिंग बैग में ट्रांसफ़र कर लिया है। अगर आपके पास पाइपिंग बैग है तो आप इसमें इस तरह से ट्रांसफ़र करके यूज़ कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप नॉर्मल स्पून से भी स्टफ़ कर सकते हैं।
उसके बाद मैंने यहाँ।
पे कुकम्बर्स लिए हैं, इस तरह से कट कर लेना है। मैं कुकम्बर्स को नॉर्मली छिलकों के साथ ही खाना प्रेफर करती हूँ। अगर आप छिलके नहीं पसंद करते हैं तो निकाल सकते हैं। उसके बाद इस तरह से किसी स्पून की हेल्प से इसे अंदर से जो इसकी जो स्टफिंग है ना, इसे स्कूप आउट कर देंगे। इस स्टफिंग को भी आप चॉप करके अपनी स्टफिंग में यूज़ कर सकते हो, जो अलग से हमने कर्ड वाली बनाई थी उसमें ऐड कर सकते हो या वैसे भी खा सकते हो। तो इस तरह से हमारे बोल बन के तैयार हैं। बहुत अट्रैक्टिव और बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है स्नैकिंग का। अगर आप अपनी diwali पार्टी में सर्व करोगे ना तो सबको बहुत पसंद आएगा, क्योंकि हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो सारे हमारे छोटे छोटे शॉर्ट्स बन के तैयार हैं। अब इसमें स्टफिंग करेंगे हम। तो मेरे पास पाइपिंग बैग था तो इस तरह से मैं पाइपिंग बैग में डाल के ऐड कर रही हूँ। आप स्पून से भी डाल के ऐड कर सकते हो, वो भी अच्छा लगता है। ऊपर से गार्निश कर देंगे इसे थोड़े से पुदीना पत्ती के साथ में, बहुत अच्छी लगती है। और बस ऊपर से थोड़ा सा अनारदाना डाल देंगे। ये बिल्कुल रूबी की तरह लुक देता है और बहुत स्मार्ट लगता है। सॉरी, इस वीडियो में मैं काफ़ी ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ क्योंकि कंटेंट काफ़ी ज़्यादा है और छोटे में ख़त्म करना है, इसलिए थोड़ा जल्दी बोलना पड़ रहा है। लास्ट में बनाएंगे मेरा फेवरेट paneer का टिक्का। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे हंकड़ लिया था, जिसमें कि थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा मिंट का पाउडर, थोड़ी काश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा सरसों का तेल और थोड़ी सी पुदीना चटनी ऐड करके थोड़ा नमक भी ऐड करेंगे। थोड़ी सी ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमारा बेस तैयार है। उसके बाद पनीर को मैंने इस तरह से थोड़े क्यूब्स में कट कर लिया था और इसे डिप कर लेंगे। और डिप करने के बाद इसे स्क्वेयर्स में आप डाल दीजिए या फिर नॉर्मल भी या डायरेक्ट आप तवा पे इसे हल्का हल्का रोस्ट कर सकते हैं। मैंने हल्का सा तवा गर्म करके उसमें थोड़ा सा तेल ऐड किया था। इस तरह से चारों तरफ पकाने के बाद थोड़ा स्मोकी फ्लेवर देने के लिए डायरेक्ट फ्लेम पे पका लेंगे। तो I hope ये सारी रेसिपीज़ आपको पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।